नमस्कार दोस्तों, मैं उज्जवल आप सभी का स्वागत करता हूं आज के हमारे इस नए वीडियो में। आज मैं जाने वाला हूं चिनार पार्क में और आज मैं आप लोगों को एक three B H K fully furnished flat दिखाऊंगा, जिसका टोटल स्क्वायर फीट एरिया है आपका one four double nine, approximately पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का fully furnished three B H K flat आपको आज मैं दिखाने वाला हूं, जिसमें आपको कुछ भी काम कराने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ अपने कपड़े और बर्तन लेके जाके सीधा स्टे कर सकते हैं। एग्जैक्ट लोकेशन आपको बता देता हूँ, ये एग्जैक्टली पड़ता है आपका 211 बस रोड के ऊपर राजारहाट में। चिनार पार्क से इसका जो डिस्टेंस है वो मात्र दो से तीन मिनट का डिस्टेंस है। अप्रॉक्सीमेटली 800 मीटर का डिस्टेंस में आपको ये वाला प्रोजेक्ट मिल जाएगा। और ये Flat होने वाला है आपका कॉम्प्लेक्स में। कॉम्प्लेक्स में आपको विद बेसमेंट कार पार्किंग के साथ ये वाला three B H K full furnished flat मिल जाएगा। इसका प्राइस भी काफ़ी रिजनेबल होने वाला है। प्राइस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए अब ज़्यादा समय वेस्ट ना करके करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो दोस्तों ये है Flat में जाने का एंट्रेंस। यहाँ देख सकते हैं सीसीटीवी है। यहाँ से अभी एंट्रेंस से हम लोग जा रहे हैं और इस तरफ ये है आपका लेफ्ट एरिया और ये है आपका स्टेयर्स। यहाँ देख सकते हैं ग्रेनाइट से काम किया हुआ है। इस तरफ आपको एक नोटिस बोर्ड मिल जा रहा है। यहाँ पे आपका लेटर बॉक्स मिल जा रहा है। ऊपर देख सकते हैं सीसीटीवी के लिए टीवी लगाया गया है। टोटल आपको यहाँ पे दो लिफ्ट मिल जा रहा है। तो चलिए लिफ्ट आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये हम लोग लिफ्ट में आ चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया एक ऑटोमेटिक लिफ्ट आपको मिल जा रहा है। तो अभी इसी लिफ्ट से हम लोग सेकेंड फ्लोर पे चलेंगे। तो दोस्तों अब हम लोग सेकेंड फ्लोर पे आ चुके हैं और ये है आपका सेकेंड फ्लोर का कॉमन पैसेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेनाइट लगा के काम किया गया है। इधर स्टेयर्स, यहाँ भी आपको सीसीटीवी मिल जा रहा है। और इस तरफ ये जो Flat आप देख रहे हैं यही आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को Flat के अंदर लेके चलता हूं। और Flat के अंदर जाने से पहले इस Flat का जो एंट्रेंस है हम लोग कॉम्पास में देख लेते हैं। साउथ वेस्ट एंट्रेंस आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। चलिए अंदर चलते हैं। यहाँ पे जो मेन डोर आपको मिल रहा है आप देख सकते हैं वुडन डोर आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। तो ये एंटर होने के साथ ही आपको यहाँ पे एक छोटा सा पैसेज मिल जाएगा जिसका साइज़ है आपका दस बाई छः। दस बाई छः का एक पैसेज यहाँ पे मिल रहा है। ऊपर आप देख सकते हैं पूरा वुडन का यहाँ पे काम किया हुआ है। सामने देख सकते हैं यहाँ पे वॉलपेपर लगा के काम किया हुआ है। इस तरफ मेरे राइट हैंड साइड में आपको शू कैबिनेट मिल जा रहा है। काफ़ी बड़ा शू कैबिनेट यहाँ पे बनाया गया है। आराम से आप लोग यहाँ पे शूज़ वगैरह रख सकते हैं। और इस तरफ भी आप देख सकते हैं कैबिनेट बना हुआ है। यहाँ पे बैठने के लिए जगह है, बैठ के शू आप लोग यहाँ पे पहन सकते हैं।
तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इस Flat का हमारा जो फर्स्ट बेडरूम है, और इस फर्स्ट बेडरूम का जो साइज़ है वो आपको 12 बाई 10 का मिल जाएगा। तो 12 बाई 10 का एक काफ़ी बढ़िया फर्स्ट बेडरूम आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। इसमें फ्लोरिंग आप देख सकते हैं, यहाँ पे वुडन टाइल्स लगाया गया है और इस तरफ आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया यहाँ पे वार्डरोब बनाया गया है। ऊपर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पे कैबिनेट्स हैं और इस तरफ आपको दिखा देता हूँ, यहाँ एक मिरर मिल जा रहा है और इस तरफ आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया यहाँ पे वार्डरोब बनाया हुआ है। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे इंटीरियर का डेकोरेशन किया हुआ है। यहाँ पे आपको एक क्वीन साइज बेड मिल जाएगा। इसके पीछे आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया डेकोरेशन किया हुआ है और सामने आप देख सकते हैं एक एसी मिल रहा है आपको लॉयड का। इस वॉल पे पूरा वॉलपेपर लगाया गया है। आपको बता देता हूँ ये वाला Flat आपको फुल्ली फर्निश्ड Flat मिल जा रहा है। एज it is जो सामान आप देख रहे हैं एकदम एज it is आपको मिलेगा। ऊपर देख सकते हैं फॉल सीलिंग का काम किया हुआ है। तो चलिए अब इस रूम में आप लोगों को एक बालकनी मिल रहा है और इस बालकनी का जो साइज़ है वो आपको 10 बाई 5 का मिल जाएगा। 10 बाई 5 का एक बालकनी आपको यहाँ पे मिल रहा है। आप देख सकते हैं इसको एज ए वॉशरूम यहाँ पे कन्वर्ट किया गया है। यहाँ एक बेसिन मिल रहा है, यहाँ एक वेस्टर्न स्टाइल कमोड मिल रहा है। इस तरफ आप देख सकते हैं एक विंडो है। तो आप लोग चाहें तो इसको एज it is use कर सकते हैं या फिर आप लोग चाहें तो इसको हटा के आप बालकनी में कन्वर्ट कर सकते हैं। वॉल में आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया यहाँ पे टाइल्स लगाया गया है। तो चलिए अब निकलते हैं इस रूम से। इस Flat का टोटल स्क्वायर फीट एरिया है आपका अप्रॉक्सीमेटली 1500, 1499 स्क्वायर फीट का ये Flat आपको सेकेंड फ्लोर पे मिल जा रहा है। यहाँ पे फ्लोरिंग जो आपको मिल रही है आप देख सकते हैं, यहाँ पे वेट्रीफाइड टाइल्स आपको मिल जा रहा है। तो अभी मेरे सामने आप देख रहे हैं ये एक लिविंग स्पेस आपको मिल रहा है और इस लिविंग स्पेस का जो साइज़ है आपको 20 बाई 10 का मिल जाएगा। 20 बाई 10 का एक काफ़ी स्पेसियस लिविंग स्पेस आपको यहाँ पे मिल रहा है। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टेबल है, यहाँ पे एक सेंटर टेबल है, यहाँ पे आपको एक काफ़ी बढ़िया सोफ़ा सेट मिल जा रहा है। सामने आप देख सकते हैं एक टीवी कैबिनेट बना हुआ है, एक टीवी आपको मिल रहा है एलजी का। यहाँ देख सकते हैं कैबिनेट्स हैं और इस तरफ आप देख सकते हैं वॉल में पूरा वॉलपेपर लगा के यहाँ पे काम किया गया है। एक एसी मिल जा रहा है और इस तरफ आपको दिखा देता हूँ काफ़ी सारे यहाँ पे कैबिनेट्स बनाए हुए हैं, काफ़ी सारा स्टोरेज है यहाँ पे। और इस लिविंग स्पेस में आपको एक बालकनी मिल जा रहा है।
और इस बालकनी का जो साइज़ है वो आपको टेन बाई थ्री का मिल जाएगा। दस बाई तीन का एक बालकनी लिविंग स्पेस में भी मिल जा रहा है। और इस बालकनी का जो फेसिंग है वो हम लोग कॉम्पास में देख लेते हैं। साउथ वेस्ट फेसिंग बालकनी आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। तो चलिए अब इस लिविंग स्पेस से निकलते हैं और इस तरफ आपको मैं दिखा देता हूँ इस Flat का जो डाइनिंग एरिया है और इस डाइनिंग स्पेस का जो साइज़ है वो आपको चौदह बाई ग्यारह का मिल जाएगा। फोर्टीन बाई इलेवन का एक डाइनिंग स्पेस आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मंदिर बना हुआ है। इस तरफ आप देख सकते हैं यहाँ भी काफ़ी सारे कैबिनेट्स हैं। ये टेंपल जो है आपको नॉर्थ ईस्ट फेसिंग में मिल जा रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को इस Flat का जो किचन है वो दिखा देता हूँ। इस किचन का जो साइज़ है वो आपको तेरह बाई सात का मिल जाएगा। थर्टीन बाई सेवन का एक काफ़ी स्पेसियस और मॉड्यूलर किचन आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक डबल डोर फ्रिज मिल जाएगा जिसका ब्रांड है एलजी। और इस किचन में जो स्लैब आपको मिल रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेनाइट स्लैब आपको मिल जा रहा है। इस तरफ एक सिंक मिल जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं पूरा मॉड्यूलर किचन यहाँ पे बना हुआ है। काफ़ी बढ़िया स्टोरेज है यहाँ पे। ऊपर देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया यहाँ पे कैबिनेट्स लगा हुआ है। स्टोरेज की कोई कमी नहीं है इस किचन में। आराम से आप लोग अपना सामान यहाँ पे रख सकते हैं। इस तरफ आप देख सकते हैं जो जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं सब एज it is आपको मिलने वाला है। इधर एक चिमनी मिल जा रहा है आपको कुचिना ब्रांड का। और इस किचन में आप देख सकते हैं आपको एक विंडो मिल रहा है और इस विंडो का जो फेसिंग है वो आपको साउथ फेसिंग मिल जाएगा। इधर एक एक्वा गार्ड है, यहाँ भी आप देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टोरेज है। तो चलिए अब निकलते हैं इस किचन से। तो इस किचन के ठीक बगल में आपको मिल जा रहा है इस Flat का हमारा सेकंड बेडरूम। तो चलिए सेकंड बेडरूम हम लोग देख लेते हैं। और इसका जो साइज़ है वो आपको तेरह बाई दस का मिल जा रहा है। थर्टीन बाई टेन का एक काफ़ी बढ़िया सेकंड बेडरूम आपको यहाँ पे मिल जा रहा है। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बढ़िया वार्डरोब बना हुआ है। पूरा ऊपर तक एकदम काफ़ी सारा स्टोरेज है यहाँ पे। बहुत ही बढ़िया वार्डरोब का काम किया हुआ है। सामने आप देख सकते हैं एक क्वीन साइज बेड मिल जा रहा है। इस तरफ एक टीवी मिल जाएगा। इधर आप देख सकते हैं एक टेबल है। और ऊपर आप देख सकते हैं एक हायर ब्रांड का एसी मिल रहा है। वॉल में आप देख सकते हैं पूरा वॉलपेपर लगा के यहाँ पे काम किया गया है।
और इस रूम में आप लोगों को एक विंडो मिल जा रहा है और इस विंडो का जो फेसिंग है वो आपको साउथ फेसिंग मिल जाएगा। तो चलिए अब निकलेंगे इस रूम से और आपको मैं दिखाऊंगा इस Flat का हमारा जो थर्ड बेडरूम है, जो कि हमारा मास्टर बेडरूम है। तो ये है इस Flat का थर्ड बेडरूम। चलिए थर्ड बेडरूम के अंदर चलते हैं और इस थर्ड बेडरूम का जो साइज़ है वो आपको 14 बाई 12 का मिल जाएगा। 14 बाई 12 का एक थर्ड बेडरूम आपको यहाँ मिल जा रहा है। इसमें भी आप फ्लोरिंग में देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया यहाँ पे वुडन टाइल्स लगा के काम किया गया है। और वॉल में आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर यहाँ पे वॉलपेपर लगाया गया है। और इस तरफ आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया यहाँ पे वार्डरोब का काम किया हुआ है। पूरा ऊपर तक यहाँ पे कैबिनेट्स है और ऊपर आप देख सकते हैं ऊपर भी वुडन वर्क किया हुआ है हल्का। यहाँ भी आपको एक क्वीन साइज बेड मिल जाएगा। इस तरफ आप देख सकते हैं साइड टेबल है, यहाँ पे जगह बनाया हुआ है सामान रखने के लिए। ऊपर आप देख सकते हैं एक एसी मिल रहा है और इस रूम में भी आपको एक विंडो मिल जाएगा जिसका फेसिंग है साउथ। ये बहुत अच्छी चीज़ है इस Flat में, काफ़ी सारे विंडो हैं जो साउथ फेसिंग है। जैसा कि ये मास्टर बेडरूम है, इसमें आपको मिलने वाला है एक अटैच टॉयलेट और इसका जो साइज़ है वो आपको सेवन बाई फोर का मिल जाएगा। तो सात बाई चार का एक अटैच वॉशरूम आपको इस रूम में मिल जा रहा है। इसमें आप फ्लोरिंग में देख सकते हैं यहाँ पे एंटी स्किड टाइल्स लगाया गया है। यहाँ पे जो डोर है ये भी आपको प्लाईवुड डोर मिल जा रहा है। यहाँ पे एक बेसिन मिल जा रहा है। इसमें एक वेस्टर्न स्टाइल कोमोड मिल जाएगा। देख सकते हैं वहाँ पे मार्बल लगा के काम किया गया है। और वॉल में आप देख सकते हैं काफ़ी ऊपर तक यहाँ पे टाइल्स है, ऊपर एक फैन मिल रहा है और आपको एक बजाज ब्रांड का यहाँ पे गीज़र मिल जा रहा है। इधर आप देख सकते हैं पूरा स्टोरेज के लिए यहाँ पे जगह है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस रूम में आपको ड्रेसिंग के लिए एक स्पेस और मिल रहा है। तो यहाँ पे ये हो गया आपका ड्रेसिंग एरिया। तो चलिए अब निकलेंगे इस रूम से और देखेंगे हम लोग इस Flat का हमारा कॉमन वॉशरूम। मास्टर बेडरूम के ठीक बगल में आपको मिल जा रहा है इस Flat का कॉमन वॉशरूम, जिसका साइज़ है आपका नाइन बाई फाइव, नौ बाई पाँच का कॉमन टॉयलेट आपको यहाँ मिल जा रहा है। इसमें भी फ्लोरिंग में आप देख सकते हैं एंटी स्किड टाइल्स है, यहाँ पे एक बेसिन मिल रहा है। इसमें भी आपको एक वेस्टर्न स्टाइल कमोड मिल जाएगा। और सामने आप देख सकते हैं शावर के लिए यहाँ पे अलग स्पेस है। यहाँ पे आपको वॉल हैंगर मिल रहा है, ऊपर फैन है और इसमें भी आपको एक गीजर मिल जा रहा है।
तो चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को इस बिल्डिंग के टेरेस के ऊपर लेके चलता हूँ। हम लोग टेरेस पे आ चुके हैं। यहाँ पे टेरेस पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे रूफ ट्रीटमेंट का काम किया हुआ है। वैसे इस Flat में ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि ये सेकंड फ्लोर पे है। और इस तरफ से आप देख सकते हैं, यहाँ से एयरपोर्ट काफ़ी नज़दीक आपको मिल जा रहा है, एयरपोर्ट नज़र आ रहा है यहाँ से। यहाँ से टेरेस से आप देख सकते हैं, ये है कॉम्प्लेक्स के अंदर का व्यू। और इस तरफ थोड़ा देख लेते हैं, ये आपको पानी की टंकी मिल जा रही है। इस तरफ से आपको थोड़ा टेरेस दिखा देता हूँ। इस तरफ आपको ये लिफ्ट रूम मिल जा रहा है। काफ़ी बढ़िया लोकेशन पे मिल जा रहा है आपको ये Flat, एकदम 211 बस रूट के ऊपर, चिनार पार्क से काफ़ी नज़दीक है ये Flat. जैसा कि आप लोग मेरे सामने देख पा रहे हैं, आप लोगों को इस कॉम्प्लेक्स में एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मिल जा रहा है। तो यहाँ पे पानी में आयरन की कोई समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग मेरे सामने देख सकते हैं, आप लोगों को इस कॉम्प्लेक्स में एक बास्केटबॉल कोर्ट मिल जा रहा है, तो आप लोग यहाँ पे आके खेल सकते हैं। दोस्तों, मेरे सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक किड्स प्ले एरिया मिल जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बैठने के लिए भी चेयर्स वगैरह लगी हुई है। तो यहाँ पे आपके घर में अगर बच्चे हैं तो आके शाम के टाइम में यहाँ पे खेल सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग मेरे सामने देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को इस कॉम्प्लेक्स में एक टेंपल मिल जा रहा है, तो यहाँ पे आके आप लोग पूजा वगैरह कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग मेरे सामने देख सकते हैं, आप लोगों को इस कॉम्प्लेक्स में यहाँ पे एक स्विमिंग पूल मिल जा रहा है। सामने आप देख सकते हैं एडल्ट के लिए पूल है और यहाँ पे साइड में आप देख सकते हैं किड्स के लिए एक छोटा पूल है। तो आप लोग यहाँ पे आके आराम से नहा सकते हैं। तो आप लोग जैसा कि मेरे सामने देख सकते हैं, इस कॉम्प्लेक्स में आप लोगों को एक कम्युनिटी हॉल मिल जा रहा है। तो ये एक एसी कम्युनिटी हॉल है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सेंट्रलाइज्ड एसी लगा हुआ है। तो आप लोगों के घर में अगर कोई भी इवेंट हो, फंक्शन हो, तो आप लोग यहाँ पे आराम से आके कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस Flat के साथ आप लोगों को एक बेसमेंट पार्किंग यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप लोगों को पार्किंग भी अलग से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, जो Flat का प्राइस है उसमें ये पार्किंग इंक्लूडेड है। तो दोस्तों, मेरे सामने आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक 24/7 पावर बैकअप मिल जा रहा है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी के लिए कोई समस्या नहीं होगी।
तो दोस्तों, आप लोगों को काफ़ी बढ़िया एक three B H K fully furnished flat मैंने अभी दिखाया। आप लोगों को ये Flat अगर पसंद आता है और आप लोग अगर अपना साइट विजिट बुकिंग करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि नंबर फ्लैश हो रहा है। उस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट करके अपना साइट विजिट बुकिंग कर सकते हैं। और इस Flat का जो प्राइस है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों को काफ़ी रीजनेबल रेट में ये वाला Flat मिल जा रहा है, मात्र नब्बे लाख रुपए में। Only 90 lakhs rupees as it is, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं आपको एज it is ये वाला Flat मिलेगा। आप लोगों को इस Flat में कोई भी काम कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आप लोग अपने कपड़े और बर्तन लेके आइए और सीधा रहना शुरू कर दीजिए। Flat में पूरा एकदम काम कंप्लीट किया हुआ है। फर्नीचर का बहुत ही अच्छा यहाँ पे इंटीरियर डेकोरेशन किया हुआ है, बहुत ही अच्छा काम यहाँ पे किया हुआ है। और दोस्तों, आप लोग अगर मेरे ये वीडियोस रेगुलरली डेली बेसिस में अगर देखना चाहते हैं तो आप लोग मुझे यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे चेकआउट कर सकते हैं। यूट्यूब पे तो वीडियो आप लोग ऑलरेडी मेरा देख ही रहे हैं। अगर आप लोग फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पे आप लोग मेरे शॉर्ट वीडियो और फुल वीडियो दोनों देख सकते हैं। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो फेसबुक का यूज़र नेम है वो फ्लैश हो रहा है, S S property K O L. और अगर आप लोग इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो इंस्टाग्राम पे भी आप लोग मेरे शॉर्ट वीडियोस देख सकते हैं, जिसका यूज़र नेम है S S property K O L. आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है। और यूट्यूब पे तो आप लोग मेरे वीडियोस ऑलरेडी देख ही रहे हैं। आप लोगों को ये वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा किसी नए लोकेशन पे किसी नई Property के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Have a good day. Bye bye.